कक्षा बारह अध्याय तीन मानव जनन। लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा जारी प्रश्न बैंक के सभी प्रश्नों के उत्तर। आपका अध्याय तीन है मानव जनन। तो इस प्रश्न बैंक में सबसे पहले दिए हैं रिक्त स्थान, तो चलो इन्हें देखते हैं। मानव उत्पत्ति वाला जीव है, तो मानव लैंगिक उत्पत्ति वाला जीव है। यहाँ आपको लैंगिक भरना है क्योंकि ये आपके सामने क्या है, रिक्त स्थान है। और ये प्रश्न जो है विकल्प में भी आ सकते हैं। फिर है मानव है अंड प्रजक, सजीव प्रजक, अंड जरायुज, तो आप सभी जानते हैं मानव सजीव प्रजक होता है। फिर है मानव में निषेचन होता है, तो मानव में आंतरिक निषेचन होता है। और कहाँ होता है निषेचन? फैलोपियन नलिका में होता है। फिर है नर एवं मादा युग्मक होते हैं, तो नर एवं मादा युग्मक अगुणित होते हैं और ये आपको ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। युग्मनज होता है, युग्मनज द्विगुणित होता है, तो इसको समझ लो थोड़ा आप। युग्म माने होता है जोड़ा, युग्म माने होता है जोड़ा, मतलब जोड़ मतलब ऐड, ठीक है। तो जो युग्मनज बनता कैसे है, मतलब जाइगोट बनता कैसे है, नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने से बनता है। अब आप सही जानते हैं नर युग्मक अगुणित होता है, मादा युग्मक अगुणित होता है, दोनों आपस में मिल गए तो द्विगुणित बन गया, ठीक है। क्या युग्मनज, इसलिए द्विगुणित होता है। कक्षा बारह अध्याय तीन लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा जारी प्रश्न बैंक के सभी प्रश्नों के सही उत्तर। तो इसमें सबसे पहले रिक्त स्थान दिए हैं और इन्हीं से परीक्षा में प्रश्न आने हैं, तो आपको याद हो जाने चाहिए। तो पहला जो है आपका रिक्त स्थान, मानव उत्पत्ति वाला जीव है, मानव लैंगिक उत्पत्ति वाला जीव है, क्योंकि मनुष्य की उत्पत्ति कैसे होती है आप सभी जानते हैं, लैंगिक जनन से होती है। नर युग्मक और मादा युग्मक के मिलने से जब जाइगोट बनता है, जाइगोट से भ्रूण बनता है, फिर शिशु की उत्पत्ति होती है। इसलिए जो मानव है इसकी उत्पत्ति लैंगिक जनन से हुई है। तो यहाँ आपको भरना है लैंगिक उत्पत्ति वाला जीव है। फिर है मानव है तो मानव सजीव प्रजक है। मानव में निषेचन होता है तो मानव में आंतरिक निषेचन होता है। कहाँ होता है? फैलोपियन नलिका में होता है। नर एवं मादा युग्मक होते हैं, अगुणित होते हैं, और जब ये अगुणित होते हैं, जब ये आपस में मिल जाते हैं तो जायगोट बनता है। तो जायगोट द्विगुणित होता है। जायगोट को अंग्रेजी में जायगोट कहते हैं, मतलब हिंदी में कहते हैं युग्मनज। ठीक है, तो जो आपका अगला प्रश्न है युग्मनज होता है। ठीक है, युग्म माना होता है जोड़ा, किसका जोड़ा? नर युग्मक और मादा युग्मक का जोड़ा। ठीक है, दो हैं इसलिए द्विगुणित हो गया। तो युग्मनज होता है द्विगुणित, जाइगोट होता है द्विगुणित, इसको अंग्रेजी में जाइगोट कहते हैं, और जाइगोट से भ्रूण बनता है। तो यहाँ आपको क्या भरना है? द्विगुणित भरना है, और अंग्रेजी में द्विगुणित को कहते हैं डिप्लॉयड। अब है एक परिपक्व पुटक से अंडाणु ओवम के मोचित होने की क्रिया को कहते हैं, तो इसे कहते हैं अंडोत्सर्ग, मतलब ओव्यूलेशन। एक परिपक्व पुटक से अंडाणु के बाहर निकलने की क्रिया को अंडोत्सर्ग कहते हैं। अंडाणु का निकलना अंडोत्सर्ग, ठीक है, और अंग्रेजी में कहते हैं ओव्यूलेशन। और किस हार्मोन के प्रभाव से निकलता है? तो एल एच और एफ एस एच। अब देखते हैं आपका अगला प्रश्न, अंडोत्सर्ग माने ओव्यूलेशन किस हार्मोन के द्वारा प्रेरित होता है? तो इसका सही उत्तर है एल एच एवं एफ एस एच। ये देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अंडोत्सर्ग ओव्यूलेशन किस हार्मोन के द्वारा प्रेरित होता है? तो एल एच व एफ एस एच के द्वारा प्रेरित होता है। मतलब अंडाशय से अंडाणु किस हार्मोन के प्रभाव से निकलता है? एल एच व F S H. L H का पूरा नाम ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और एफ एस एच का पूरा नाम है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। नर एवं मादा के युग्मक के संलयन फ्यूजन को क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं। फिर है निषेचन में संपन्न होता है, तो निषेचन कहाँ संपन्न होता है? तो निषेचन फैलोपियन में संपन्न होता है, फैलोपियन नलिका में संपन्न होता है। फिर है युग्मनज विभक्त होकर किसकी रचना करता है? तो अभी अपन बात कर रहे थे, जो युग्मनज है, जो जाइगोट है, जब उसमें विभाजन होता है तो उससे भ्रूण बनता है, उससे एम्ब्रियो बनता है, उससे अपन लोग बने हैं, शिशु बने हैं।
और फिर ये कहाँ पहुँच जाता है? ये गर्भाशय में पहुँच जाता है। तो यहाँ आपको क्या भरना था? भ्रूण, ठीक है। तो युग्मनज विभक्त होकर भ्रूण की रचना करता है, जो गर्भाशय में अंतरोपित होता है। अब भ्रूण और गर्भाशय के बीच संपर्क बनाने वाली रचना को कहते हैं। मतलब जो भ्रूण है गर्भाशय में पहुँच गया है तो वो गर्भाशय से चिपक जाता है और उसको पोषण मिलता है। तो किस रचना से उसे भोजन मिलता है, पोषण मिलता है, उसे कहते हैं अपन अपरा, अंग्रेजी में कहते हैं प्लासेंटा। मतलब भ्रूण और गर्भाशय के बीच संपर्क बनाने वाली रचना को कहते हैं अपरा या प्लासेंटा। अब हैं आपके अगले विकल्प, देखते हैं। निषेचन का संबंध है नर युग्मक के केंद्रक का मादा युग्मक के केंद्रक से जुड़ जाना निषेचन कहलाता है। फिर है विदलन, निषेचित अंडों के विभाजन की ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अंडा लगातार विभाजित होता है किंतु आकार में वृद्धि नहीं करता है। भ्रूणीय झिल्लियां उपलब्ध कराती हैं भ्रूण की रक्षा और पोषण। मतलब भ्रूण के आसपास जो झिल्लियां होती हैं वो भ्रूण को क्या उपलब्ध कराती हैं, तो भ्रूण की रक्षा करती हैं और भ्रूण को पोषण, भोजन उपलब्ध कराती हैं। फिर है जरावस्था वयता का विज्ञान कहलाता है, ये कहलाता है वृद्ध रोग विज्ञान, जीरोंटोलॉजी। मनुष्य होता है, मनुष्य जरायुज होता है, जिसे सजीव प्रजक भी कहते हैं, ध्यान रखें। मदचक्र होता है ऋतुस्राव का। फिर मानव शरीर का कौन सा अंग पुनर्जनन को प्रदर्शित करता है? तो देखो यहाँ पर वृक्क लिखा हुआ है, यह वृक्क यहाँ गलत लिखा हुआ है, ये गलत है। अपने शरीर का जो यकृत अंग है, जो लिवर अंग है, वो पुनर्जनन को प्रदर्शित करता है। तो इसका सही उत्तर आपका है यकृत, माने लिवर। ध्यान रखना, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनर्जनन को प्रदर्शित करता है? तो इसका सही उत्तर है यकृत पुनर्जनन को प्रदर्शित करता है। यकृत की जो कोशिकाएं होती हैं वो पुनर्जनन करती हैं। स्तनधारियों में निषेचन होता है फैलोपियन नलिका में। कहाँ होता है? फैलोपियन नलिका में। सर्टोली कोशिका पाई जाती हैं स्तनधारी के वृषण में। इम्प्लांटेशन वह क्रिया है जिसमें भ्रूण गर्भाशय की भित्ति से ब्लास्टोसिस्ट जुड़ता है। इम्प्लांटेशन वह प्रक्रिया होती है जिसमें भ्रूण गर्भाशय की भित्ति से ब्लास्टोसिस्ट द्वारा जुड़ता है।
अब सेमनीफेरस नलिकाएं पाई जाती हैं, तो सेमनीफेरस नलिकाएं वृषण में पाई जाती हैं। अब आपके सामने सही जोड़ियां हैं, इन्हें देख लेते हैं। ये आपकी सही जोड़ियां हैं, इन्हें देख लेते हैं। एक्रोसोम, तो एक्रोसोम कहाँ होता है? शुक्राणु में होता है। शुक्राणु का जो सिरभाग होता है वहाँ पर एक्रोसोम होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। सर्टोली कोशिकाएं, तो सर्टोली कोशिकाएं वृषण में पाई जाती हैं। सेमनीफेरस नलिकाएं वृषण में पाई जाती हैं। फिर है प्रोस्टेट ग्रंथि, तो प्रोस्टेट ग्रंथि यूरेथ्रा में होती है, यूरेथ्रा में होती है प्रोस्टेट ग्रंथि। कार्पस ल्यूटियम, प्रोजेस्ट्रॉन, तो समझो ये प्रोजेस्ट्रॉन क्यों मिला हुआ है? कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन स्रावित होता है। फिर है ग्राफियन पुटिकाएं, तो ग्राफियन पुटिकाएं अंडाशय, तो मतलब ये है कि ग्राफियन पुटिकाएं जो हैं अंडाशय में होती हैं। ग्राफियन पुटिकाएं कहाँ होती हैं? तो ये अंडाशय में होती हैं। ऐसा ही पूछ सकते हैं एट्रेटिक पुटक कहाँ पाए जाते हैं? तो एट्रेटिक पुटक अंडाशय में पाए जाते हैं। और ये भी और दी हैं जोड़ियां, इन्हें देख लेते हैं। प्राथमिक जननांग, तो यहाँ देखो वृषण, तो जो वृषण होते हैं वो प्राथमिक जननांग होते हैं। फिर है अपरास्तनी की अंडे, तो अपरास्तनी के जो अंडे होते हैं वो अपीतकी होते हैं, तो अपीतकी से आपको मिलाना है। पुनर्जनन, तो पुनर्जनन कौन प्रदर्शित करता है? तो यकृत की कोशिका पुनर्जनन करती हैं, तो यकृत से आपको मिलाना है। डिंब पुटिकाएं माने कहाँ पाई जाती हैं? ये अंडाशय में पाई जाती हैं, तो डिंब पुटिकाएं आपको अंडाशय से मिलानी है। और हमने पहले बताया एट्रेटिक पुटक कहाँ पाए जाते हैं? अंडाशय में पाए जाते हैं। फिर है प्रसव, तो आपको मिलाना है रिलैक्सिन से। तो जो प्रसव होता है, जो महिलाएं बच्चे को जन्म देती हैं वो किस हार्मोन के प्रेरित होने से जन्म देती हैं? तो रिलैक्सिन हार्मोन इसका सही उत्तर है। अब है आपके एक शब्द में उत्तर दीजिए, तो यहाँ देखो आपको साफ-साफ नहीं दिख रहा होगा, लेकिन क्या है, ए, हम आपको बोल रहे हैं तो आपको ध्यान से सुनना है, आपको उत्तर क्या है समझ में आते जाएंगे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। बोल बोल के बता रहा है आपको, अगर आपको सही दिखाई ना दे मैं तो है तो ऐसे कर लेते हैं इससे। तो पहला है शुक्राणु जनन के समय 24 प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट से कितने शुक्राणु बनेंगे? तो इसका सही उत्तर आपका छियानवे।
फिर है दूसरा आपका, स्तनियों में निषेचन कहाँ संपन्न होता है? तो अंडवाहिनी में संपन्न होता है। फिर है अंडजनन के दौरान एक अंडे के बनने में कितने ध्रुवीय पिंड निकलते हैं? तो तीन। कितने निकलते हैं? तीन। अब उस पदार्थ का नाम बताइए जो शुक्राणु को अंडाणु में प्रवेश की सहायता के लिए शुक्राणु में बनता है। तो इसका सही उत्तर है स्पर्म लाइसिन। फिर है फिर है डिंब पुटिका अंडाशय से अंडाणु के मुक्त होने की क्रिया का नाम बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार यह आया है। अंडोत्सर्ग मतलब अंडाशय से अंडाणु का बाहर निकलना अंडोत्सर्ग कहलाता है। फिर है सौ प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट से कितने शुक्राणु तथा सौ प्राथमिक ऊसाइट से कितने अंडाणु पैदा होते हैं? तो देखो, सौ प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट से 400 शुक्राणु बनते हैं तथा 100 प्राथमिक ऊसाइट से 100 अंडाणु बनते हैं। फिर स्तनी शुक्राणु का कौन सा भाग प्रकीर्णक माने एंजाइम स्रावित करता है तो जिससे यह अंडाणु में प्रवेश करे? तो इसका जो सिरभाग होता है वो एंजाइम का स्रावण करता है। फिर मनुष्य की उस विकासीय अवस्था का नाम बताइए जिसमें यह गर्भाशय की दीवार में प्रत्यारोपित हो जाता है। तो इसका सही उत्तर आपका फीटस अवस्था। फिर शुक्राणु के द्वारा अंडाणु के कोरोना रेडिएटा में प्रवेश करने के लिए कौन सा एंजाइम स्रावित किया जाता है? इसको और सही कर लेते हैं इससे आपको दिख जाए। फिर है शुक्राणु के द्वारा अंडाणु के कोरोना रेडिएटा में प्रवेश करने के लिए कौन सा एंजाइम स्रावित किया था? तो अभी अपन ने देखा था स्पर्मलाइसिन एंजाइम स्रावित किया जाता है। फिर किस अंग में कार्पस ल्यूटियम बनता है? तो कार्पस ल्यूटियम है अंडाशय में बनता है। कहाँ बनता है कार्पस ल्यूटियम? अंडाशय में बनता है। मानव निषेचन कहाँ होता है? तो मानव निषेचन अंडवाहिनी में होता है। फिर मानव गर्भावस्था कितने दिनों की होती है? मानव गर्भावस्था 240 दिनों की होती है। फिर मनुष्य के शुक्राणु में कितने ऑटोसोम होते हैं? मनुष्य के शुक्राणु में 22 ऑटोसोम होते हैं। ऑटोसोम का मतलब होता है एक जैसे गुणसूत्र। फिर है उस अवस्था का नाम बताइए जिसमें विकास कर रहा भ्रूण अंडाशय की दीवार पर प्रत्यारोपित होता है। उस अवस्था का नाम बताइए, ठीक है। तो उस अवस्था का नाम है ब्लास्टुला। उस अवस्था का नाम बताइए जिसमें विकास कर रहा भ्रूण अंडाशय की दीवार पर स्थापित होता है, तो उस अवस्था का नाम है ब्लास्टुला अवस्था। फिर ग्राफियन फॉलिकल से अंडे के बाहर निकलने की प्रक्रिया कहलाती है अंडोत्सर्ग।
तो ये देखो आपके सभी प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं और ये आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं, इन्हें देख सकते हैं, और लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय ये आपके।